बाबरी विध्वंस मामले में सीबीआई अदालत ने सुनाया फैसला, हिंदू संगठनों ने जताई खुशी, बोले देर से सही लेकिन मिल गया खरा न्याय। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को बाबरी ढांचा गिराने के आरोप में मुकदमा झेल रहे हिंदुत्ववादी संगठनों के 48 आरोपियों को आज सीबीआई की विशेष अदालत ने दोषमुक्त कर दिया। 28 वर्षों से आरोपों में घिरे इन कारसेवकों में से 16 की मौत हो चुकी है, जबकि 32 जिंदा हैं, जिन्हें सीबीआई की अदालत ने आज निर्दोष मानते हुए बाइज्जत बरी कर दिया। इस फैसले के बाद देश भर के तमाम हिंदुत्ववादी संगठनों ने खुशी का इजहार किया। सनातन संस्था के राष्ट्रीय प्रवक्ता चेतन राजहंस ने कहा कि 6 दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे के दिन बाबरी मस्जिद का ढांचा गिराया जाना हिंदू भावनाओं की उपेक्षा का अतिरेक था, यह कोई प्री प्लानिंग या साजिश नहीं थी। चेतन राजहंस ने कहा कि भले ही इस फैसले में देरी हुई, लेकिन खरा न्याय मिला। वहीं हिंदू जनजागृति समिति के राष्ट्रीय प्रवक्ता रमेश शिंदे ने कोर्ट निर्णय पर खुशी जताई, साथ ही देश भर में गिराए गए हिंदू मंदिरों के पुनर्निर्माण की मांग भी दोहराई।
6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे में जो बाबरी का ढांचा गिराया गया था, उसके संदर्भ में सीबीआई ने 48 हिंदुत्ववादी नेताओं को आरोपी बनाया था। इस प्रकरण में आज सीबीआई के विशेष न्यायालय ने इन सभी 48 हिंदुत्ववादी नेताओं को जो है निर्दोष बरी किया है और हम इस निर्णय का स्वागत करते हैं। वास्तव में 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे के दिन जो प्रतीकात्मक कार सेवा करने के लिए कार सेवक वहां आए थे, उनकी तात्कालिक भावनाओं के उद्रेक के कारण बाबरी का ढांचा गिरा था। यह घटना पूर्व नियोजित नहीं थी और माननीय न्यायालय ने भी इस विषय में स्पष्टीकरण दिया है कि यह घटना कहीं भी पूर्व नियोजित नहीं थी। यद्यपि कांग्रेस की सरकार थी, उन्होंने हिंदुत्वनिष्ठ नेताओं को इस प्रकरण में आरोपी बनाया। उसमें से 16 आरोपी जो है इस प्रेस के निर्णय के होने के पहले ही मृत हो गए थे। आज 32 सभी आरोपियों को, हिंदुत्वनिष्ठ नेताओं को न्यायालय ने निर्दोष बरी किया है। देरी से सही, लेकिन इस प्रकरण में खरा न्याय हुआ है, ऐसा हमारा मानना है।
आज जो सीबीआई न्यायालय ने बाबरी मस्जिद विध्वंस केस में जो निर्णय दिया है उसका स्वागत करता हूं। सत्यमेव जयते हमारे यहाँ पर कहा जाता है, वास्तविकता में आज इसका अनुभव हम कर रहे हैं, क्योंकि पिछले वर्ष नवंबर महीने में ही राम जन्मभूमि के बारे में सर्वोच्च न्यायालय ने जो अपना निर्णय दिया है उससे ही स्पष्ट हो गया था कि वहां पर बाबरी मस्जिद जो बनाई गई है वो एक प्रकार से अतिक्रमण है और मूलतः जो भूमि है वो प्रभु श्री राम की है।
इसका निर्णय करने के लिए जो विलंब, बार बार विलंब जो हो रहा था, उसके कारण वहां पर जो जनमानस एकत्रित हुआ था तो उसकी जनभावना वहां पर उनका उद्रेक होने के कारण से ये घटना घटी। न्यायालय ने भी इसका उल्लेख किया है। लेकिन मेरा प्रश्न ये है कि इस जनभावना के आगे जाकर के यदि हम देखेंगे तो बाबरी मस्जिद का विध्वंस होने के बाद जो भारत भर में दंगे कराए गए, आज भी उसका दाऊद जो आरोपी है वो पकड़ा नहीं गया है, उसके बारे में कोई बात नहीं होती है। 1990 में जब कश्मीर से हिंदुओं को निकाला गया तब वहां पर कितने मंदिरों का विध्वंस किया गया, क्या उसको आज न्याय मिला है? तो आज यहां पर हम जो देख रहे हैं कि एक हिंदू समाज को दोषी बताने के लिए काफी बड़ा षड्यंत्र यहां पर किया गया और बाबरी मस्जिद का टूटना एक बहुत बड़ा एक अपराध के जैसा भारत में बताया गया। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि आज आंध्र प्रदेश में भी मंदिर और मूर्तियां टूट रही है, हिंदुओं की भावनाओं का अनादर किया जा रहा है। तो हमारा कहना यही है कि इस निकाल के साथ, इस निर्णय के साथ हिंदू समाज की जनभावनाओं का भी आदर होना चाहिए और जो उस समय पे जो मंदिर गिराए गए हैं तो उनका पुनर्निर्माण होना चाहिए, ऐसे हमारी मांग है।
Bureau report, TV1 India.
Latest update और खबरों के लिए tv1india को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।